सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे वकील के वंशज हैं, हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के वंशज हैं। ईंट से ईंट बजा देंगे। जब तक सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में 90 प्रतिशत हिस्सेदारी नहीं होगा तो आज से हम देश के 120 करोड़ दलित पिछड़ा अकलियतों से आह्वान करते हैं कि तुम इनका सार्वजनिक बहिष्कार करो कि वक्त गुलशन को पड़ा था तो लहू से सींचा हमने, और आज बाहर आई है तो कहते हो तेरा काम नहीं। सारा देश का महान काम अब एपी जब अब्दुल जे कलाम ने भारत को मिसाइल मैन बना दिया, और आज कहते हो कि इनमें मेरिट नहीं है कि इस देश का रामायण किसने लिखा? वाल्मीकि डोम था। इस देश का महाभारत किसने लिखा? वेद व्यास मल्लाह था। इस देश का वेद किसने लिखा? वेद व्यास मल्लाह था। भारत का संविधान किसने लिखा? डॉक्टर अंबेडकर शेड्यूल कास्ट का था। 532 रियासतों को एक किसने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल कुर्मी समाज का था। भारत को आजादी किसने दिलाया? बनिया का बेटा महात्मा गांधी। भी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में 97 प्रतिशत जज एक ही वर्ग का है, और वो है फॉरवर्ड क्लास, उच्च जाति वर्ग, या संवैधानिक भाषा में कहिए तो जनरल क्लास। पांच वर्ग है जिसकी संख्या इस देश में 90 प्रतिशत है, और इनका वकील भी हजारों हजार की संख्या में ऐसे वकील उपलब्ध हैं भारत में जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तो छोड़ दीजिए, अगर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो नीदरलैंड के हेग में है, अगर वहां भी इनको जज बना दिया जाए तो वो भी इन जजों से अच्छा न्याय कर सकते हैं जो अभी प, प, पटना हाई कोर्ट में और देश के हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में कर रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट आरक्षण बिल पारित करो और नहीं तो पार्लियामेंट में अगला बार तुमको मुंह नहीं देखने देंगे। हम नब्बे परसेंट हैं भारत में, S C S T most backward backward और माइनॉरिटी समाज मिला करके हम नब्बे परसेंट हैं, यानी कि एक सौ बीस करोड़ हमारी आबादी है और हमारी बात को तुम इग्नोर कर रहे हो।
मौजूदा जो न्यायाधीश हैं, मुख्य न्यायाधीश भारत के, उनके बेटे ने एक किताब लिखी है। किताब का नाम है सुप्रीम व्हिस्पर्स। उसमें साफ उस किताब में जिक्र किया गया है कि कैसे कॉलेजियम सिस्टम के कारण जो है वहाँ पर परिवारवाद चल रहा है, जातिवाद चल रहा है। इस मसले पर आज जो है एक तरह से बैठक चल रही है न्यायपालिका में आरक्षण को लेकर के। अरुण जी हैं, उनके साथी हैं, उनकी पूरी टीम है। इस मसले पर बात करेंगे, क्या विषय रहेगा सर और कैसे ये इम्प्लीमेंट होगा, क्योंकि कहा जा रहा है कि उन्नीस सौ तिरानवे से पहले एक एसटी जज थे, उसके बाद कोई एसटी जज नहीं आए हैं अभी तक सुप्रीम कोर्ट में।
बिल्कुल, आज का जो हम लोगों का संगठन न्यायपालिका आरक्षण आंदोलन एवं संपूर्ण आरक्षण क्रांति मंच है, और आज का विषय ही है सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में आरक्षण क्यों और कैसे। क्यों का आंसर ये है कि अभी भी सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में 97 प्रतिशत जज एक ही वर्ग का है, और वो है फॉरवर्ड क्लास, उच्च जाति वर्ग, या संवैधानिक भाषा में कहिए तो जनरल क्लास।
और भारत के संविधान में जो पांच क्लास हैं, जिस जिसमें शेड्यूल ट्राइब है, शेड्यूल कास्ट है, मोस्ट बैकवर्ड क्लासेस है, बैकवर्ड क्लासेस है और माइनॉरिटीज, ये जो पांच वर्ग है जिसकी संख्या इस देश में नब्बे प्रतिशत है और इनका वकील भी हजारों हजार की संख्या में ऐसे वकील उपलब्ध हैं भारत में जो हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट तो छोड़ दीजिए, अगर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो नीदरलैंड के हेग में है, अगर वहां भी इनको जज बना दिया जाए तो वो भी इन जजों से अच्छा न्याय कर सकते हैं जो अभी प, प, पटना हाई कोर्ट में और देश के हाई कोर्ट में और सुप्रीम कोर्ट में कर रहे हैं। तो S C S T OBC minority में हजारों के संख्या में कॉम्पिटेंट लॉयर्स उपलब्ध हैं जो वर्ल्ड के भी न्यायाधीश जो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस है वहाँ भी जज बन सकते हैं। लेकिन ये लोग जो यहाँ वाले बैठे हुए हैं, जो उच्च जाति वर्ग के जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में जो आरक्षण विरोधी ताकतें जो जज बन के बैठी हुई हैं, वो साफ साफ कहती हैं कि इन लोगों में मेरिटोरियस है ही नहीं। तो हम उनसे पूछना चाहते हैं कि इस देश का रामायण किसने लिखा? वाल्मीकि डोम था। इस देश का महाभारत किसने लिखा? वेद व्यास मल्लाह था। इस देश का वेद किसने लिखा? वेद व्यास मल्लाह था। भारत का संविधान किसने लिखा? डॉक्टर अंबेडकर शेड्यूल कास्ट का था। 532 रियासतों को एक किसने किया? सरदार वल्लभ भाई पटेल कुर्मी समाज का था। भारत को आजादी किसने दिलाया? बनिया का बेटा महात्मा गांधी। ठीक कहा गया है कि वक्त गुलशन को पड़ा था तो लहू से सींचा हमने, और आज बाहर आई है तो कहते हो तेरा काम नहीं। सारा देश का महान काम अब एपी जब अब्दुल जे कलाम ने भारत को मिसाइल मैन बना दिया, और आज कहते हो कि इनमें मेरिट नहीं है। इन मेरिट के ठेकेदारों से पूछिए कि उस दिन कहाँ थे जब 200 वर्षों से देश आजाद गुलामी के जंजीर में जकड़ा हुआ था। तो गांधी को आधे, गांधी वकील ही थे, आधा कप आधा धोती पहनकर और आधा धोती ओढ़ करके अलग जगाया था और देश को आजादी दिलाया। तो हम उस गांधी के वंशज हैं, सरदार वल्लभ भाई पटेल जैसे वकील के वंशज हैं, हम डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के वंशज हैं। ईंट से ईंट बजा देंगे जब तक सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में नब्बे प्रतिशत हिस्सेदारी नहीं होगा। तो आज से हम देश के 120 करोड़ दलित पिछड़ा अकलियतों से आह्वान करते हैं कि तुम इनका सार्वजनिक बहिष्कार करो। एक भी आरक्षण समर्थक समाज का मुकदमा आरक्षण विरोधी वकीलों के यहाँ नहीं जाना चाहिए। एक तरफ से हमला कर दो और दूसरे तरफ से supreme court high court जजेज अपॉइंटमेंट रिजर्वेशन विधेयक जो हमने बनाया है उसको पारित कराने के लिए अपने अपने सांसदों पर दबाव बनाओ कि अगर इस बिल को अगला सत्र में, इसी सत्र में पारित नहीं किया तो आने वाले चुनाव में हम तुमको पार्लियामेंट का मुंह नहीं देखने देंगे। इसी क्रांतिकारी कदम के साथ आज हम लोगों का ये आगाज हुआ है और इसी का हम लोग आज न्यायपालिका आरक्षण आंदोलन की ओर से कर रहे हैं।
लेकिन एक सवाल है सर कि जब ये फैसला आया दस परसेंट आरक्षण का, उसके बाद सोशल मीडिया पर वो लोग भी जो इस पर बात करने लगे जो इस पर कभी बात नहीं करते थे कि आखिर जब सुप्रीम कोर्ट में एक ओबीसी जज था ही और एक और माइनॉरिटी जज था ही, तो पांचों जज सवर्ण ही क्यों रखे गए? तो कैसे इसको इम्प्लीमेंट किया जाएगा? क्योंकि नेता के लिए तो ये मुद्दा है नहीं और जो भी चीज़ होगा वो पार्लियामेंट से इतर है नहीं। जब तक आप पार्लियामेंट में पास नहीं कीजिएगा तब तक कोई कानून नहीं बन सकता है, भारत का जो संविधान है। तो इसको कैसे करवाइएगा, कैसे प्रेशर दिलवाइएगा?
देखिए, आप लोगों ने देखा है एक जन लोकपाल बिल पारित कराने के लिए आंदोलन हुआ था अन्ना हजारे के नेतृत्व में। वो जन लोकपाल बिल्कुल जो है संविधान के खिलाफ बात थी, क्योंकि चुने हुए प्रतिनिधियों के ऊपर एक बैठाने की बात थी और उसके लिए देश में क्रांति हो गया जन लोकपाल बिल पारित कराने के लिए, और पारित कराया भी गया। तो हमारा जो विधेयक है, जो विधेयक का कॉपी अभी हम लोगों ने जारी किया, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जजेज अपॉइंटमेंट रिजर्वेशन बिल, ये बिल ज्यों ही पारित हो जाएगा पार्लियामेंट से, त्यों ही सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में भी 90% आरक्षण हो जाएगा। और इसके लिए हम लोग पूरे देश में जन आंदोलन इसको बनाएंगे कि सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट आरक्षण बिल पारित करो और नहीं तो पार्लियामेंट में अगला बार तुमको मुंह नहीं देखने देंगे। हम 90% हैं भारत में, S C S T most backward backward और माइनॉरिटी समाज मिला करके हम 90% हैं, यानी कि 120 करोड़ हमारी आबादी है और हमारी बात को तुम इग्नोर कर रहे हो। इसलिए हम लोगों की क्रांति अब बढ़ रही है और पूरे देश के हम, हम 50% वाला आरक्षण वाला अब नहीं है, हमको 90% हिस्सेदारी चाहिए।
हम्म, अब तो बाउंडिंग भी टूट गया सर।
चूंकि आप ही ने हमका हमारा काम आसान कर दिया, अपने लोगों को लाभ देने के फेरा में अपने ही पैर में सुप्रीम कोर्ट ने अपने कुल्हाड़ी मारा है और ये न 50% का बैरियर तोड़ दिया, तो अब हम लोग को 90% मिलेगा और ये सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट आरक्षण विधेयक पारित होगा। इसके लिए वकील तैयार है, डॉक्टर तैयार है, इंजीनियर तैयार है, सारे सामाजिक जो कार्यकर्ता हैं, हमारे जो लोग हैं, नेता हैं, उन लोगों को भी हम लोग समझा लेंगे। 400 एमपी है हमारा पार्लियामेंट में, खाली उसको समझा देने की देर है, तुरंत ये बिल पारित होगा। अरुण कुशवाहा, संविधान विशेषज्ञ, अधिवक्ता पटना हाईकोर्ट, राष्ट्रीय अध्यक्ष न्यायपालिका आरक्षण आंदोलन। मेरा मोबाइल नंबर है nine four three one double zero two four double nine. धन्यवाद।
अरुण कुशवाहा जी हैं और अरुण कुशवाहा जी ने साफ कहा कि इसको जन आंदोलन बनाना पड़ेगा तब जाकर के, और हम प्रेशर डालेंगे जो सांसद को हम वोट देते हैं, जब वो संसद में बैठे तो इस बिल पर बात हो, और जिस प्रकार से जन लोकपाल बाल जन लोकपाल बिल जो है पास हुआ था, उसी प्रकार जो है इसको हम लोग बाध्य कर देंगे अपने सांसदों को कि आपको ये पास कराना ही होगा। और भी यहाँ लोग हैं, एडवोकेट हैं, नीतीश जी के सहयोग से हम लोग यहाँ पर पहुँचे थे और नीतीश जी ने ही सूचना दी कि यहाँ पर आप आइए और कार्यक्रम में जो है यहाँ पर आप भाग लीजिए। फिलहाल जनता जंक्शन आप देख रहे हैं।